नमस्कार प्रिय दर्शकों, Knowledge Conch चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम कर्ण के कवच कुंडल की मनोरम दुनिया में कदम रखते हैं, जो हिंदू पौराणिक कथाओं में अद्वितीय महत्व के साथ कवच और बालियों का एक पौराणिक सेट है। इतिहास प्रतीकवाद को उजागर करते हुए हमसे जुड़े और इन प्रतिष्ठित कलाकृतियों के पीछे की असाधारण कहानी। रहस्यमय कर्ण कर्ण के कवच कुंडल की सही मायने में सराहना करने के लिए हमें पहले कर्ण के चरित्र को समझना होगा। वह महाकाव्य महाभारत में एक केंद्रीय व्यक्ति थे, जो अपनी अटूट निष्ठा, वीरता और उनके व्यक्तित्व को सुशोभित करने वाली उल्लेखनीय कलाकृतियों के लिए जाने जाते थे। कवच कुंडल की उत्पत्ति। कवच कुंडल कवच और बालियों से युक्त उनके पिता भगवान सूर्य के दिव्य उपहार थे। ये कलाकृतियां सिर्फ सजावटी से कहीं अधिक थीं। वे कर्ण की दिव्य विरासत, सुरक्षा और शक्ति के प्रतीक थे। कर्ण का पिछला जन्म वह पिछले जन्म में दानव राजा दंभोदाभव था। उसके दुष्कर्मों के कारण वह सहस्रकवच नामक राक्षस बन गया। राक्षस ने उत्तम वरदान पाने के लिए सूर्य देव का ध्यान किया। सहस्रकवच ने भगवान सूर्य से उसे एक हजार ढाले देने को कहा ताकि वह अमर हो जाए। ऐसा कहा जाता था कि इन कवचों को एक समय में केवल एक ही नष्ट किया जा सकता था और केवल वही व्यक्ति जिसने एक सौ वर्षों तक ध्यान और तपस्या की हो। एक सच्चे योद्धा के अलावा कोई भी जिसने कवच को नष्ट करने की कोशिश की तुरंत मर जाएगा, और वह भी भीषण तरीके से। इन आशीर्वादों ने सहस्रकवच को लगभग अमर बना दिया जब तक कि उसका सामना दो ऋषियों नारायण से नहीं हुआ। वे दोनों लगभग एक हजार वर्षों तक बारी बारी से उससे युद्ध करते रहे। ऐसा कहा जाता है कि जब एक कवच नष्ट हो जाता था तो एक ऋषि मुंह के बल मृत होकर गिर पड़ते थे, दूसरे ऋषि उनकी जगह ले लेते थे। यह तब तक चलता रहा जब तक कई कवच नष्ट नहीं हो गए। ऐसा कहा जाता है कि दोनों ऋषि इस व्यवस्था से नौ सौ निन्यानवे कवच को नष्ट करने में कामयाब रहे। हालांकि जब एक कवच बचा तो राक्षस सूर्य भगवान के पास भाग गया, जिन्होंने उसे नारायण को सौंपने से इनकार कर दिया, जिससे उसकी जान बच गई। शक्तियां और महत्व। कहा जाता है कि कर्ण का कवच हथियारों के प्रति अभेद्य था, जिससे वह युद्ध में लगभग अजेय हो जाता था।
कि एक और योद्धा भी था और वो योद्धा था सूर्यदेव का पुत्र कर्ण, जो सूर्यदेव के दिए हुए कवच और कुंडल के साथ जन्मा था।
उसके कुंडल बालियों ने उसे अलौकिक क्षमताएं प्रदान की और उसकी तीरंदाजी कौशल को बढ़ाया।
ऐसे कवच और कुंडल जिनके दिव्य वरदान ने कर्ण के बाजुओं में इतना बल भर दिया कि देवता भी उसकी ताकत के सामने कांपते थे।
इन कलाकृतियों ने कर्ण को युद्ध के मैदान में एक अद्वितीय शक्ति बना दिया।
जिनकी शक्ति इतनी थी कि ब्रह्मांड के तीनों लोकों में ऐसा कोई अस्त्र नहीं बना
महाभारत में कवच कुंडल।
पूरे महाभारत में कवच कुंडल ने कर्ण की वीरतापूर्ण यात्रा में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
जो कर्ण के शरीर से उसकी आत्मा को अलग कर सके, क्योंकि जब तक सूर्य देव का आशीर्वाद सूर्य की किरणें या चंद्रमा की रोशनी बनकर कवच और कुंडल को शरण देता था, उनका पुत्र अमर था।
उन्होंने कुरुक्षेत्र के महाकाव्य युद्ध के दौरान इस दुर्जेय कवच और बालियां पहनी थीं, जहां उन्होंने अटूट साहस और दृढ़ संकल्प के साथ अपने विरोधियों का सामना किया था।
सूर्य की किरणें जब युद्ध की आरंभ की घोषणा करती और उनके तेज से बल पाकर जब कर्ण के वज्र धनुष उठाते तो उसके धनुष से निकले हुए तीर मौत बनकर बरसते। कर्ण के इस वरदान का कहर जब पांडवों की सेना पर टूटा, तब कृष्ण को एहसास हुआ कि कर्ण की शक्ति का जवाब रणभूमि में देना संभव था।
इसके अलावा चूंकि सूर्य कर्ण के पिता थे, इंद्र अर्जुन के पिता थे, इसके अलावा भगवान इंद्र ने ठीक ही मान लिया था कि कर्ण की संपत्ति को देखते हुए वह निश्चित रूप से अपने बेटे को एक खुले युद्ध में मार डालेगा।
वो जानते थे कि कर्ण दानवीर था और दान के बाद भिक्षा में जो कुछ भी कर्ण से मांगा जाता वो उसे देने से इनकार नहीं करता। तब कृष्ण ने भेजा इंद्रदेव को। इंद्रदेव ने रूप लिया एक ब्राह्मण का और कर्ण से उसका कवच और कुंडल मांगा।
इन कारणों से युद्ध शुरू होने से पहले कर्ण का कवच और कुंडल छुड़ाना जरूरी था।
इंद्रदेव की ये चतुराई कर्ण ने पहचान ली, लेकिन फिर भी उस दानवीर ने उन्हें कवच और कुंडल देकर महाभारत के युद्ध की काया पलट दी।
प्रतीकवाद और विरासत। अपनी शारीरिक विशेषताओं से परे कर्ण का कवच कुंडल एक बेटे और उसके पिता के बीच सुरक्षा, विरासत और दैवीय संबंध के मूल्यों का प्रतीक है।
इस घटना के बाद ना ही कोई ग्रंथ, ना ही कोई गाथा दोबारा कभी कवच का वर्णन करती है। परंतु कुछ कहानियां ऐसी भी होती हैं जो लिखी नहीं, पुश्तों से बताई जाती है। और ऐसी ही एक कहानी ये थी कि स्वर्ग तक जाने से पहले इंद्रदेव ने धरती पर हिमालय के पर्वतों में एक समाधि बनाई, जहां कर्ण का कवच और उसके कुंडल हमेशा के लिए रख दिए।
कर्ण की विरासत इन पौराणिक कलाकृतियों के साथ जुड़ी हुई उन लोगों को प्रेरित करती रहती है जो उनकी अटूट निष्ठा और अदम्य भावना की प्रशंसा करते हैं। निष्कर्ष। जैसे ही हम कर्ण के कवच कुंडल की अपनी खोज समाप्त करते हैं, हम महाकाव्य युद्धों, दिव्य कलाकृतियों और एक सच्चे नायक की अटूट वफादारी की दुनिया में पहुंच गए हैं। ये पौराणिक वस्तुएं हमें विरासत, सुरक्षा और की स्थायी शक्ति की याद दिलाती हैं। कर्ण की अदम्य भावना, कवच कुंडल की दुनिया के माध्यम से इस ज्ञानवर्धक यात्रा में हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद। कृपया इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।